नमस्कार दोस्तों आप सभी मित्रों का फिर से हमारी यूट्यूब चैनल डीके सनी इस्टेडी पॉइंट में आपका स्वागत है तो दोस्तों इंटरनेशिप की जो न्यूज आई थी वो मैंने कल डाली थी जिसके अंदर उस न्यूज के अंदर सरकार ने बताया था जो फै है जाठ कर दिया है अब दोस्तों जो न्यूज आई है वो मैं आपको बता देता हूं यदि इंटर्ईसिप इस तरीके से करवाई जाएगी तो falan चाहतर इस तरीके से जो न्यूज है वो आई है न्यूज प्यर के अंदर मैं आपको आगे वीडिव में बताऊंगा उससे पह अगर जाकर कराएंगे B.Ed की इंटर्नशिप शिक्षा विवाग का निरने चात्रों ने जताया विरोध। रीट से बाहर हो जाएंगे B.Ed के चात्रियां पर आप देख सकते हैं। क्यों हो जाएंगे रीट से बाहर B.Ed के चात्र यां पर आप देख सकते हैं। चात्रों का खहना है कि इंटर्नशिप करने से B.Ed चात्र सितंबर में होने वाली रीट में सामिल नहीं हो पाएंगे। परिक्षा दी तो डिग्री नहीं मिलेगी, रिजल्ट जारी हुआ तो आगे की प्रिक्रिया में सामिल नहीं हो पाएंगे। बता दे B.Ed चात्रों को प्रतंबर्स में बिना परिक्षा प्रमूट कर दिया गया था। प्रदेश के 1422 कोलेजों से B.Ed करने वाले करीब डेड़ लाग चात्रों के सामने कोरोना काल में इंटर्नशिप की समिश्या खड़ी हो गई है। इसे में रिजल्ट 2022 में आएगा। इस प्रिक्रिया के तहट दो साल की B.Ed तीन साल में पूरी होगी। चात्रों ने इंटर्नशिप रद्द करने की मांग जो है वो यहाँ पर स्टार्ट कर दी है। वहीं पिछले वर्ष प्रेसिक्षन कारिया का सेडूल जारी हुआ मगर लोगडाउन में इंटर्नशिप अटक गई। अब अंतिम वर्ष में अभी प्रेसिक्षन जो कारिया है वो नहीं करवाया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं सरकार ने जो फैसला लिया था शिक्षा विवाग ने की गरगर जाकर बीयड के जो चातर है वो इंटर्शिप कराएंगे इसका विरोध बीयड वाले चातर कर रहे हैं क्योंकि दोस्तों वो रीट से बहार हो सकते हैं यदि ऐसा हुआ तो तो दोस्तों आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं और आपका क्या राय है आपका क्या कमेंट जरूर करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर करें चले दोस्तों आज के लिए फिर मिलेंगे नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए आपका धन्यवाद